नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुमिश्की मा स्वाउत करता हूँ आपका आज की एक नई वीडियो के अंदर आज की वीडियो में भाई और जिस determinant का में रिविउ करने जा रहा हूं न सिप्थक्टर का परफोर्मा परफोर्मा तयार करने में केबल मुझे दो लग गए तो आप लोग इस चीज से भी अंदाजा लगा ले ना कि इस टैक्टर के अंदर कितने फीचर होने वाले हैं और क्या कुछ फीचर होने वाले हैं तो भाई ओ आज की वीडियो में रिव्यू करेंगे नियू होलेंड 5510 एक्सल 4WD टैक्टर का जैसा कि आप लोगों हो ना पूरा देखने के बास सारव कुछ समझा जाएगा आज की इस वीडियो में भाई यो इसके प्रायस भी आपको बताऊँगा माइलेज भी इसकी बताऊँगा और इसके और वेज्यू को आपको बताऊँगा और हाफ वीडियो गर आप देखेंगे या स्किप करके उसको देखेंगे तो आपको वीडियो में बिल्कुल मज़ा नहीं आने वाला आपके लिए पुरी वीडियो मिट्टी हो जाएगी तो आप अभी काट देंगर आपके पास समय नहीं है बाकी दोस्तों बिना देरी किये चलत नैसनल लुक है भाईयो यह जो की आपको फोरन कंट्री में भी नियू हलेंड के अंतर यही लुक देखने को मिलता है तो लुक काफी ज़्यादा शांदार और एटरेक्टिव लगता है इसका दिखने में आगे से विलकुल एक कैट आई डिजाइन इसको दिया गया है अगर आप देखेंगे तो येलो इस टाइप की इसके उपर यहाँ पर डिजाइनिंग भी की हुई है जिससे की लुक और ज़्यादा अट्रेक्टिव इसका लगता है दिखने में पीछे डिजल टेंग की तरह अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको जो एक्सल की ब् फ्रेंट में आप देखेंगे तो निवहलेंट का जो लोगो है वो फ्रेंट में प्लेस किया गया है जो कि क्रोम के साथ में ही दिया गया है आप अगर इसकी हैडलाइट देखते हैं तो हैडलाइट इसकी इस तरीके से डिजाइन की गई है ताकि वो एक अपना पूरा टार है ना बाई वो सिंगल पीस हुड बॉनिट दिया गया है जो कि सिंगल गैस इस्टेट के थुरू यह उपन होता है आपको मेकैनिकल इसके उपर कोई फोर्च या कोई प्रेसर नहीं डालना होता है और यहां पर आप देखेंगे तो ड्राइटाइप का डूल एलिमेंट का एर ना पर अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर एक इंटरकूलर भी लगाया गया है भायो यह आपको दीख रहा होगा जो की पावर स्टेरिंग के जो जो ऐल है पावर स्टेरिंग का उसको ठंडा करता रहता जिसे कि power standing की जो seal वगरा है न वो लंबे समय तक नहीं करती है और उनके अंदर कोई दिक्कत नहीं आती है और power standing की जो life है वो भायू बढ़ जाती है अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके engine की तो इसके अंदर आपको 3 slander का 2931 CC का 14.5 HP का engine देखने को मिलता है जो कि boss के ही landfill pump के साथ में यह आता है और यह जो भायू engine है इसके अंदर यह non turbo engine है इसके अंदर आपको turbo देखने को नहीं मिलेगी यह जो engine है naturally aspirated इसके अंदर engine लगाया गया है भायू जो कि without turbo आता है अब मैं भायू इसका steering का turning radius है ना वो आपको दिखाता हूँ आप लोग नीचे command box में जरूर बताना इसका turning radius कैसा लगा आपको और इसके अंदर जो steering है ना भायू वो single acting power steering देखने को आपको मिल जाता है आपको भायू इसका turning radius कैसा लग रहा है वो नीचे command box में लिके दो अभी के वी अब चलते हैं भायू इसके platform की तरफ और बात कर लेते हैं बाकी सारी चीज़ों की तो यहां पर सबसे पहले आप लोग देखेंगे तो इसके अंदर जो चड़ने के लिए पायदान है वो भायू आपको dual दे रखे हैं और जो platform है ना उसकी में जितनी तारिफ कर लो भायू इतनी कम है पूरे का पूरा ही flat platform इसके अंदर design कर रखा है कोई किसी तरीके का gear lever वगेर कुछ नहीं है बीच में तो काफी easy हो जाता है भायू टेक्टर के उपर चड़ना और उतरना क्योंकि किसान का जो काम है भायू वो ऐसा होता है कि बार बार उसको टेक्टर के उपर चड़ना भी पड़ता है उतरना भी पड़ता है तो वहाँ पर कहीं नहीं जो बीच में गेर होते हैं या बीच में के अंदर आपको कहीं से कहीं तक कोई कमी देखने को नहीं मिलती फुली फीचर लोड डिटेक्ट रही है यहाँ पर आप देखोगे ना जैसे कि मैं इसके उपर बैठा हूँ तो काफी कमफ़र्टेवल इसका प्लैट्फॉम है वो डिजाइन किया गया है इस्टेरिंग आप यहाँ पर अगर आप देखोगे ना यहाँ यहाँ पर आपको इसका सटल का लिवर जो है वो देखने को मिल जायागा ऑगीं जिससे कि आप हर ger में हर सपीड में आगे और पीच्छे इसीली जा सकते हो और सटल के अंदर भी ऑफ्सन कंपनी ने यहाँ पर प्रोबाइट करा पावर सेटल आप इसके अंदर ले सकते हो प्रिंजिक अबाइस्अ जो आपके अंतर समय समय करेया तो कि आ荠क़ण में दर्थ कहना उत्लाइत नहीं आती और फ्लैट्फों भी आगर आप देखोगे तो इसके अंदर 12 ओल्लт का socket दे रखा है जिसे की directly charger लगाकर आप अपने phone को भी charge कर सकते हो dashboard भाई अगर आप इसका देखोगे ना है तो analog और digital का combination दिया गया है बिल्कुल नय look उसको दिया गया है side में अगर आप देखोगे तो heat guard भी इसके अंदर लगा रखे हैं और अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी gear speed की तो total gear इसके अंदर जो आपको मिलते हैं यह आप देखोगे main gear lever के उपर आपको चार gear देखने को मिल जाते हैं वहीं पर आपको दूसरे gear lever के उपर आपको high low medium का option मिल जाता है और आगे subtle का lever मिलता है और यह आप देखोगे तो यह आपको high low का gear lever मिलता है तो total इसके अंदर आपको 48 speed मिलती है जो कि आपको main gear से चार speed मिलती है plus high low medium मिलता है plus subtle मिलता है और plus यह high low मिलता है तो total 12 plus 12 वहाँ पर 24 हो जाता है और 24 plus 24 यह हाई लो के थ्रू हो जाता है तो टोटल इसके अंदर 48 गेर आपको मिल रहे हैं यहाँ पर कंपनी ओप्सन प्रोवाइट कराती है 12 प्लस 12 भी आप लोग ले सकते हो और 8 प्लस 8 भी आप लोग इसके अंदर ले सकते हो और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पार्किंग का जो ब्रेक है ना भाईयो वो यहाँ पर दे रखा है जो कि बिल्कुल कारों की तरह ही दे रखा है इसके अंदर और जो क्लेश है ना इसके अंदर वो आपको डबल क्लेश के साथ में टैक्टर आता है लीवर आपको मिल जाते हैं एक इसके अंदर DC लीवर है और एक इसके अंदर PC लीवर दे रखा है साथ में ही इसके अंदर जो लिफ्टोमैटिक का बटन है वो दे रखा है जिससे की समान गयराई के उपर आपनी लिफ्ट को बार-बार उपनीचे इस लीवर के दुरू काफी इसली उठा सकते हो और यह जो लीवर है यह डिस्टिबिटर को कंट्रोल कने के लिए इसके अंदर लीवर दे रखा है और यह आप देखोगे तो सीट भी इसके अंदर आपको प्रोपर एड़ेस्टेवल मिल जाती है जो की डिलक्स सीट इसके अंदर भाईयो दी गई है फाइवर का डिजल टैंक इसके अंदर दिया जाता है भाईयो फिसले टार के अंदर 169 28 के दे रखे हैं अब बात कर लेते हैं भाईयो इसके पिछले हिससे की तो इसका जो रियर एक्षल है न भाईयो सबसे बहले वो आप देखो उसके अंदर आपको कोई किसी तरीके की आवाज वगरा नहीं आएगी इसके अंदर स्टेट टाइप के प्लेनेटरी ड्राइब के साथ में आने वाले रियर एक्सल जो है वो दे रखे हैं जो की लोंग टाइम तब भी आपको इसके अंदर कोई दिक्कत या कोई आवाज पिछले हिस्सेजे नहीं आएगी इसके अगर लिफ्टिंग अङयरा देखोगे तो इसके अंदर जैक सिस्टम साइड में दे दिया जिससे कि अबकी लिफ्ट जो है वह दो इधर उदर नाईले पिच्छे आगर आपको दिखानी कोसिस करूँ ना तो इसके अंदर आपको जो येलो कलर के लिवर है दो लिवर दिख रहे होंगे जो की PTO के लिए लिवर दे रखे हैं भाईयो जिससे की आपकी जो PTO है इसके अंदर वो PTO मिलती है multiple option आपको PTO के अंदर इसके मिल जाते हैं जहांपर की आपको 540 प्लस 540 economy प्लस reverse PTO तवाम तरीके की PTO option आपको इसके अंदर मिल जाते हैं भाईयो PTO HP की बात कर लो ना भाईयो तो इसके अंदर अपनी स्रेंडी में सबसे जादा HP PTO पावर दे रखी है जो की 46 HP की PTO पावर दे रखी है मात्र टैक्टर की HP से साड़े 3 HP कम है जो की अपनी स्रेंडी में किसी भी टैक्टर में नहीं मिलती है आपको यहां पर आप देखोगे न तो इसके अंदर dual distributor भी दे रखे हैं जो की cap के साथ में हैं जिससे की अगर आप कोई pressure का implement पीछे चलाना चाते ह आपको यह मिल जाता है साथ महीं अगर आप इसके अंदर देखोगे न भाईयो तो जो इसके अंदर रूफ है न उसकी फिटमेंट आप देखो कितनी ही जबड़ जस्त उसको दे रखा है जो की बिल्कुल company fitted है यह और इसको आप एडजस्ट भी अपने हिसाप से कर सकते हो साथ में अगर आप देखोगे न तो पीछे 12 वोल्ट का सोगिट भी आपको मिल जाता है ट्रोली वगेरा में अगर आप लाइट फिटिंग करना चाहते हो न भाईयो तो इसके तूरू कर सकते हो और यहाँ पर आप देखोगे तो टोपलिंग आपको मिल जाती है मोटा समान अपना आप काफी इजली जो है कर सकते हो और भाईयो यह जो है ना इसके अंदर जो टैक्टर की सबसे जवर्दस चीज़ है वो है इसके अंदर इसकी कैनोपी जो की मैं जितने इसकी तारिफ करूं उतनी कम है बहुत ही जाता जवर्दस फिटिंग के साथ में इ जो कि अपने आप में काफी जादा है और अपने आप में काफी बैस्ट है जो कि आज के टाइम में अगर हर कंपनी इसको देने लगे तो बहुत जादा बैस्ट यह चीज रहेगी अब भायू बात कर लेते हैं इसके एडिशनल फीचर की तो इसके अंदर आप SkyWars सिस्टम ले स्पीड ले सकते हो जैसे कि आप 20 प्लस 20 ले सकते हो 12 प्लस 12 ले सकते हो 24 प्लस 24 ले सकते हो और 8 प्लस 8 भी आप इसके अंदर ले सकते हो और इसके अंदर आप एडिशनल फीचर के दोर पर 60 से लेकर और 60 लीटर तक का डीजल टैंक भी आप इसके अंदर ले सकते हो और साथ में ही इसके अंदर आप जो सटल का लिवर है न वो आप इसके अंदर पावर और मेकेनिकल दोनों ले सकते हो, अगर आप पावर के बारे में जाना चाहते हो पावर सटल क्या होता है तो निच्छे कमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा, जितनी जादा कमेंट आएंगी, उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भाईयो लेकर आएंगे, तो यह फीचर आपको मिल जाते हैं इसके अंदर जो कि दोरपर आपको मिलते हैं, जो कि आप एक्स्टा कुछ पे करके यह फीचर भी इसके एंदर ले सकते हो, अब बात आ जाती है भाईयो इसके माईलेज की तो इसका जो माईलेज है ना भाईयो वो साथ से लेकर और 8 फिट का रूटर वेटर अगर आप इसके बिचे चला रहे हो मीडियम सोहल के उपर तो लगभग 6-7 लेटर की इसकी डिजल खपत रहती है परावर बाकी यह चीज डिपेंट करती है ड्राइवर के उपर की ड्राइवर उसको किस तरीके से उपरेट कर रहा है किस तरीके से चला रहा है तो दोस्तो अब तक हमने जानना इसके ओवराल फीचर्स के बारे में इसके mileage के बारे में अब बात आ जाती है प्राइस की अगर आप इस टेक्टर को खरीदना चाते हो तो किस प्राइस के अंदर खरीद सकते हो तो इसकी जो प्राइस है ना भाई वो साड़े 9 लाग से लेकर और 10 लाग के around आपको देखने को मिलेगी जो कि state wise और district wise price vary करती है अधिक जानकारी के लिए आप अपने अज़िकी dealer पर भी जाकर समपर कर सकते हैं और price depend थोड़ा सा वहाँ पर इस चीज के उपर भी करती है कि आप टेक्टर के अंदर कौन कोन से feature additional ले रहे हो क्योंकि बहुत सारे additional वीजरिस टेक्टर के अंदर दिये गए हैं टोप model variant अगर आप लेते हो तो वहाँ पर थोड़ी सी price increase हो जाती है बढ़ जाती है बाकी दोस्तो आज की इस वीडियो में हमने आपको जानकरी दी न्यू हलेंड 55 एक्सल स्रीज का four wheel drive टेक्टर है भाईयो उमीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी वीडियो को सूट काने में भाईयो मेहनत काफी लगती है वीडियो अगर आपको पसंद आई है न तो लाइक जरूर कर देना और साथ में चैनल को सस्क्राब भी कर लेना अगर आप ऐसी ही नहीने वीडियो देखना चाहते हो तो और फेस्बुक पर अगर आप ये वीडियो देख रहाए हो न तो फेस्बुक पेज को भी फोलो कर लो ताकि यहां पर भी आपको ऐसी ही ट्यक्टर से जुड़ी और टैक्नलोगी से जुड़ी नहीने वीडियो देखने को मिलती रहें फिर मिलेंगे भाईयो इसी तरिके की किसी और वीडियो को लेकर तब तक के लिए हिटे की गहराईयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूर्वक धन्यवाद